नमस्कार, गरतंत्र दिवस पर दिल्ली के लाल किले पर हुए उपद्रव के बाद, टाइम्स नाउ ने जो खुलासा किया है, वे आखें खोल देने वाला और हर देशबक्त नागरिक को चिंता में डालने वाला है, यह सवाल तो हर समझदार व्यक्ति के जहन में लगातार आत रहा है कि आखेर किसान बिल में गलत क्या है, और किसलिए यह आंदूरन किया जा रहा है, कुछ लोग यह सोच लेते थे कि आखेर विपक्च को सत्ता पक्च का विरोत तो करना ही है, यही लोगतंत्र है, हो सकता है, उन्हें कुछ गलत लग रहा होगा, इसलिए वे किसान आ वारोप लगाए हैं अगर वे सही हैं तो यह किसान आंदुलन नहीं बलकि भारत द्रोही शडयंत्र है जिसे विदेशों से हवा दी जा रही है टाइम सुनाओ ने इस पस्ट रूप से खुलासा किया है कि किसान आंदुलन के लिए किन किन देशों से फंडिंग हुई है यह खुलासा चोकाने वाला है कि विदेशों से प्राप्त धन से देश द्रोहीयों ने देश में आग लगाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी पांच करोर रुपे इस आंदोलन के लिए प्रदान किये यह राशी खालिस्तानी चीफ आतंकी बादवा सिंग और केसी एफ चीफ परमजीत सिंग पंजवार को दी गई यह दोनों भारत सरकार द्वारा एक जुलाई दो हजार बीस को आतंकी घोशित किये जा चुके हैं कुछ अन्य खालिस्तान समर्थक गृपों ने भी इस आंदोलन के लिए राशी मोहिया करवाई है संतोक सिंग लली और स्वैंड जीत सिंग गोत्रा ने किसान आंदोलन के लिए इटली से दो सो हजार ब्रिटिश पाउंड इखटे किये कैनेडा से जोगिंदर बसी ने तीन करोड भेजे तो ब्रिटिश और्गनाइजेशन आफ सिक स्टूडेंट के अलावा ब्रिटिश सिक काउंसलिंग के प्रेसिडेंट कुलवंत सिंग बेसी और जनरल सेकेटरी दर्शन सिंग देओल ने भी किसान आंदोलन के लिए फंड जुटाया इन लोगों का संबन्द खालिस्तान टाइगर्स फोर्स और सिक फोर्स जस्टिस से माना जाता रहा है खास बात यह है कि फंड केबल जर्मनी, इटली या इंगलेंड से ही नहीं जुटाया गया बलकि यूके, कैनेडा, यूएसे, आस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड से भी किसान आंदोलन के लिए पैसा आया यह पैसा हवाला के माध्यम से आया, कैश कूरियर से आया, प्रो खालिस्तानी समूहों ने वेस्टर्न यूनियन क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से पैसा संकलित किया और पंजाब के अपने से संबन्दित एंजियो वा किसान यूनिट को भेजा, इस पैसे का उप्योग परिवहन वेवस्था, मीडिया चैनलों में सकरात्मक कवरेज, प्रभावित किसान परिवारों की सहयता के लिए किया गया गोफंड पर चलाए गए 34 रेजिंग केमपेंड से 2 करोर 40 लाख रुपे और फेस्बुक पर चले 13 केमपेंड के माध्यम से 52 लाख रुपे खटा हुए चलाए गए इस प्रकार 10 दिसंबर से 6 जनवरी के बीच अर्थात महज एक महा में लगबग 3 करोर रुपे खटा हुए इस धनका उप्योग किसान अंदुलन के लिए हुआ जो की FCRA का इसपस्ट उनंगन है इन संग्टनों ने पंजाब के किसानों को सिंदु बॉर्डर पहुचने के लिए प्रती ट्रॉली भुक्तान किया छतिगरस्त होने की दशा में प्रती ट्रॉली पर्थक से ब्यवस्ता सुनिश्चित की गई इसके 2,30,000 डॉलर रखे गए रेली में खालिस्तानी जंडा लहराने के लिए एक हजार यूएस डॉलर की ब्यवस्ता थी इंडिया गेट और राजपत पर खालिस्तान मोर्चा खालिस्तानी जंडे बैनर के लिए प्रतक से धाई हजार डॉलर रखे गए उफ मेरा तो दिमाग ही घूंग गया यह रिपोर्ट देखकर और फटापट इसका हिंदी अनुवाद आपसे साजा करने से अपने आपको रोक नहीं पाया एक सवाल बार बार लोग पूछते रहे हैं कि अपनी नानी से मिलने ऐसे मौकों पर ही क्यों जाया जाता है मुझे तो जवाब मिल गया आपको मिला क्या नमस्कार